नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल भगवान लोग पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें प्रसोई घर का तवा कभी भी धन की कमी नहीं होने देगा वास्तु विध्यान में तवे के कई उपाय बताए गए हैं इन उपायों को आजमा कर आप घर में देवी लक्ष्मी की क्रिपा बनाए रख सकते हैं इससे घर में बरकत बनी रहेगी और धन का अभाव नहीं रहेगा बता दें की तवा न सिर्फ आपके रोटी बनाने के काम आता है बलकि यह आपके घर में धन और बरकत भी लाने का काम करता है तवा हमारे किचन की सबसे जरूरी चीज है आज हम आपको बताते हैं की वास्तु के अनुसार तवे का कितना महत्व है और यह भी की किसी खास जगह पर किसी खास तरीके से तवा रखने पर आपको मिल सकती है बेशुमार दौलत खुल सकते हैं किस्मत के बंद दर्वाजे लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि लक्ष्मी माता का आशिरवाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कॉमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें प्रतिनिधित्व करते हैं इसलिए रसोई को साफ रखें यदि कोई महिला गंदे तवे या फिर गंदी कढ़ाई को इस्तिमाल में लाती हैं तो इसका सीधा प्रभाव उसे के पती पर पढ़ता है नमबर दो जब सुभा खाना बनाने जाए तो तवे को गरम करने के बाद रोज इस्तिमाल होने वाले नमक को तवे पर डाले परन्तु इस बात का ध्यान रखें कि नमक में कोई भी अन्यपदार्थ ना मिला रहे यानि हल्दिया लाल मिर्च ना मिला हो नमबर तीन जब तवा ठंडा हो जाए तब उस पर नीम्बू और नमक रगड़े इससे तवा चमकदार तो होगा ही आपकी किस्मत भी चमक जाएगी नमबर 4 तवे या कड़ाई को कभी भी तीखी चीज से ना खुर्चें हो सके तो उसे गला कर रख दीजिये और बाद में आहिस्ता से चिपकी सामगरी को हटाए नमबर 5 तवे या कड़ाई को कभी भी जूठा न करे ना ही उस पर जूठी सामगरी रखें इन दोनों चीजों की पवित्रता का ख्याल रखना बहुत जरूरी है घर में इनकी स्वच्छता का जितना ध्यान रखा जाएगा धन के, आगमन के रास्ते उतने ही आसान होंगे सभी बर्तनों में यह दो चीजें बहुत सम्मान के योग्य है नंबर छे अक्सर देखने में आता है कि कुछ लोग तुरंत रोटी सेंकने के बाद गर्म तवे को गंदे बर्तनों में धुलने के लिए रख देते हैं अगर आप भी ऐसा करते हैं तो इस आदत को छोड़ दीजिए क्योंकि गर्म तवे पर पानी छिड़कना अच्छा नहीं माना जाता है घर में बड़े बुजुर ऐसा करने से मना करते हैं और वास्तु शास्त्र में भी ऐसा कहा गया है कि गर्म तवे पर पानी छिड़कना एक अप्शकुन के तौर पर देखा जाता है गरम तवे पर पानी डालने पर जो छन्न की आवाज होती है उससे negative energy यानी नकरात्मक उर्जा घर में आती है वहीं यह भी माना जाता है कि जब घर में किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसकी तेरवी के दिन गरम तवे पर पानी छिड़का जाता है इसलिए सामान्य दिनों में ऐसा करना अशुभ माना जाता है इसके साथ ही यह भी मान्यता है कि गरम तवे पर पानी डालने से मुसलाधार बारिश होती है और ऐसी बारिश से तबाही होने का अंदेशा होता है इस कारण घर के बुजुर्ग ऐसा करने को मना करते हैं नमबर साथ, जोतिश में तवे का संबंध राहु से माना जाता है, इसलिए इसकी साफसफाई का विशेश तौर पर ध्यान रखना जरूरी होता है हमेशा तवे को साबुन के साथ साफ पानी से धोकर ही रखना चाहिए नमबर आठ, तवे को सदैव ही लिटा कर रखना चाहिए ऐसा माना जाता है कि तवे को खड़ा करके रखने से घर में लड़ाई होती है इसके अलावा इस बात का भी ध्यान रखें की तवे को कभी भी गैस पर खाली नहीं छोड़ना चाहिए कुछ लोगों की आदत होती है कि रोटी सेंकने के बाद खाली तवा गैस पर यूँ ही छोड़ देते हैं ऐसा यदि आप भी करते हैं तो इस आदत को अभी छोड़ दीजिए चूले पर तवे का काम खत्म होने के बाद तवा भी हटा दें नमबर नौ अगर आप रोटी बनाने के बाद तवे को खाली और गंदा छोड़ देते हैं तो यह बहुत ही खराब बात है इसका उपयोग करने के बाद इसको अच्छे से साफ करके रखना चाहिए वरना यह आपके घर में कंदाली का कारण बन सकता है और अगर आप तवे को गंदा छोड़ देते हैं तो इससे घर में नकरात्मक उर्जा का वास होता है नमबर दस वास्तु में घर की नेगेटिविटी को खत्मक करने के लिए एक उपाय बताया गया है तवे पर रोटी सेंकना शुरू करने से पहले थोड़ा सा नमक छिड़क दें कहते हैं कि ऐसा करने से आपके धर में कभी रुपए पैसे या फिर खाने की कमी नहीं होती वहीं इस बात का वैग्यानिक महत्वियह है कि ऐसा करने से तवे के सारे कीटानू मर जाते हैं और रोटिया खाने से कोई बीमार नहीं पड़ता नमबर ग्यारह रसोई में यदि तवा रोटी बनाने के बाद ऐसे ही छोड़ दिया जाता है तो इससे घर के मुखिया या पती की सेहत खराब होती है इसलिए याद रखें जब भी तवाया कढ़ाई आप प्रयोग करें उसे अच्छे से धो कर सुखा कर रखें नमबर बारह यदि घर में पती या बच्चे नशे के लट के शिकार हैं तो इसका मतलब ये है कि घर में बर्तनों को प्रखने का तरीका सही नहीं है राहु के बुरे प्रकोप के कारण ऐसा होता है रात में कभी भी तवा बेसिन में न रहने दें तवे को हमेशा साफ पानी से अच्छे से धो कर ही रखें रात में तवा और कढ़ाई कभी गंदा न छोड़े अगर आप ऐसा करते हैं तो नकरात्मक उर्जा आपका पीछा नहीं छोड़ेगी नंबर तेरह तवे पर सबसे पहले जो भी रोटी बनाएं उसे गाय या कुट्टे को दें यह नियम बना लें पहली रोटी जानवर के लिए ही होनी चाहिए इससे घर में विपदा नहीं आती साथ ही घर की सारी नकारात्मक उर्जा समाप्थ हो जाती हैं घर में सुक्समरिद्धी का वास होता है और धन दौलत में वृद्धी होती है नंबर चौदह घर में जब तवे का उपयोग न हो तब उसे ऐसे रखें की वह सबकी नजर में ना आए तवे पर बाहरी की नजर बिलकुल भी नहीं पढ़नी चाहिए तवे को अच्छे से साफ करके अंदर की ओर रखें नंबर पंडरह तवे या कढ़ाई को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए उल्टा तवा रखने से घोर संकट और आर्थिक दिक्कत आती है घर में तवेको को उल्टा रखने से घर में नकरात्मक ऊर्जा का वास होता है No.16 लोगों को हमेशा confusion बनी रहती है कि तवेको कहां रखना चाहिए जिससे घर में सुकृषान्ती बनी रहे और धन दौलत में व्रिध्धी हो और घर में सकारात्मक उर्जा का, वास हो तो ऐसे में तवा और कड़ाई जहां खाना बनता है, उसके दाएं तरफ रखना चाहिए नंबर सत्रह, तवा हमेशा साफ और चमका कर रखें, क्योंकि ये आपकी किस्मत का प्रतिबिंध होता है तवा जितना चमकेगा किस्मत भी उतनी निखरेगी अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिफिकेशन को आल पर सेट कर ले वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवार